अगर आप गाडियों से जुड़ी हुई हर तरह की जानकारी चाहते हैं तो ASY Car Drive चनल को अभी की अभी सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल ना भूला चाइना पूरी दुनिया में कुछ बातों के लिए काफी सेमस है जैसे की एक जैसे दिखने वाले लोग पैदा करने के लिए, फटे में टांग अडाने के लिए, सश्टे से सश्टा सावन बना कर दूसरे देशों में बेशिने के लिए, खास कर भारत में, पूरी दुनिया में महामारी फैलाने के लिए और नकल करने के लिए तो आज हम चाइना की नकल करने वाली आदत पर बात करने वाले हैं जैसा कि आप सब लोग जानते ही होंगे कि चाइना पूरी दुनिया का सबसे बड़ा आटो मोबिल मार्केट है और अगर इंडिया की बात की जाए तो वो फूर्थ पोजीशन पर आता है असल में ये सबसे बड़ा आटो मोबिल मार्केट नहीं है सबसे बड़ा बेशरम आटो मोबिल मार्केट है क्योंकि चाइनीज मार्केट में चाइनीज कमपनिया पूरी दुनिया की मशूर कमपनियों की मशूर गाडियों की कॉपी करती है असल में चाइना के अंदर काम करने वाली कमपनिया पूरी दुनिया की महेंगी और पॉपलर गाड़ियों की डिजाइन को कॉपी कर लेती है और चाइना के अंदर आदे या उससे भी कम दामों में बेचती है और लोग खरीदते भी हैं और क्यों ना खरीदें जब 50-60 लाग क कि गाड़ी जैसी दिखने वाली कोई गाड़ी उन्हें 5 लाग रुपे में मिलेगी तो वो क्यों नहीं खरीदेंगे ये सब सुनकर दिमाग में आता है कि यार ऐसा कैसे हो सकता है जिन कमपनियों की गाड़ियों को कॉपी किया जा रहा है वो कमपनियों कोई एक्शन तो ल करने वाले होते हैं चाइना की बात करें तो यहां के कॉपी राइट लौ के हिसाब से चाइना के अंदर की कमपनियों को कॉपी तो काफी आसानी से कर सकती है लेकिन वही कमपनियों बिलकुल भी आसानी से इसी बात को प्रूफ नहीं कर सकती कि उनकी डिजाइन को कॉपी कि और यही कारण है कि चाइना के अंदर धडले से दूसरी गाडियों की कौपी की जाती है क्योंकि सरकार का हाथ है कौपी तो कई सारी गाडियों को किया गया है लगबक सौ डेड़ सो गाडियां चाइना में कौपी कैट घूम रही हैं लेकिन इस वीडियो में मैं आपको सिर्फ 15 के बारे में ही बताने वाला हूँ तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहली गाड़ी है असल मैं इस वीडियो को बनाने के पहले सबसे बड़ा टेंशन मेरा यही था कि इन गाड़ीयों का नाम कैसे बोलूँगा चलिए कोशच करते हैं यह गाड़ी आपको कुछ दे की दे की पैचानी पैचानी सी लग रही होगी कुछ लोग शायद समझ भी गए होंगे कि इसे कौपी किस गाड़ी से किया गया है जो लोग नहीं समझें उनको मैं बता देता हूँ कि इसकी डिजाइन को कौपी किया गया है फॉक्स वेगन की प्रीमियम सिडान पसाट से फॉक्स वेगन पसाट चाइना में मेगो टन नाम से बेची जाती है इंडियन करेंसी के साफ से चाइनीज मार्केट में ये गाड़ी 20.18 लेक रुपीस से शुरू होकर 33.45 लेक रुपीस तकी मिल जाती है लेकिन इस गाड़ी की कौपी मतलब की इस जैसी दिखने वाली गाड़ी वहाँ पर इंडियन करेंसी के साफ से सिर्फ 5.28 लेक रुपीस से शुरू होकर 9.71 लेक रुपीस की मिल जाती है मतलब की 34 लाक रुपे की फॉक्स वेगन पसाट जैसी दिखने वाली गाड़ी आपको सिर्फ सबा 5 लाक रुपे की मिल जाती है चाइना में गजब भाई इतनी तरक्की खान ले जाओगे दूसरी गाड़ी के बारे में बात करते हैं तो अब अपनी स्क्रीन पर मौरिस गाराजिस की जी एस को देख सकते हैं आगे से पीचे से अंदर से और अब देखिए इस गाड़ी के कॉपी केट की इमेजिस जिसका नाम है डॉंग फैंग ए एक्स फोर ये कॉपी केट एक्स फोर इंडियन करेंसी के साफ से चाइना में 8.18 लेक रुपीस से शुरू होकर 9.26 लेक रुपीस की मिलती है जबकि इसका ओरिजनल बर्दन मतलब की Morris Garages GS 12.92 लेक रुपीस से शुरू होकर 19.28 लेक रुपीस की मिलती है चाइना में तो यहाँ पर भी वही का नहीं है रीबॉक की जगे रीबुक बेचेंगे एडिडास की जगे रीडास बेचेंगे क्या करें आतत से मजबूर है चलिए तीसरी गाड़ी के बारे में बात क स्कवरी स्पोर्ट 38.53 लेक रुपीस की मिलती है लेकिन वहां की कमपनीज ने इस गाड़ी के डिजाइन को कॉपी करके एक नई गाड़ी बना दी जिसका नाम रखा चैंगन CS55 और यह कॉपीकेट गाड़ी वहां पर सिर्फ 9.16 लेक रुपीस से शुरू होकर 14.45 लेक रु युवान इस गाड़ी की डिजाइन को देखिए काफी पैचानी पैचानी से लग रही होगी असल में इसकी डिजाइन को कॉपी किया गया है फोड इको स्पोर्ट से लेकिन यहां पर प्राइसिस का कोई खास अंतर नहीं है इको स्पोर्ट चाइनीज मार्केट में 8.6 लेक रुपीज से शुरू होकर 13.04 लेक रुपीज की मिल जाती है जबकि इसकी कॉपी केट योवान 9.7 लेक रुपीज से शुरू होकर 15.10 लेक रुपीज की मिलती है मतलब की कॉपी केट गाड़ी और इसनल गाड़ी से भी महंगी है अगर मैं इस कंपनी की बात करू मतलब की BY इस लोगों को भी कापी कर लिया है। करने को भी अगली गाड़ी के बारे मुद बात करते हैं, तो ये है BAIC BJ80 गाड़ी का नाम है या कोई कोड है इस गाड़ी की डिजाइन को आप अच्छी तरह से देख सकते हैं बाहर से और अंदर से अब देख लेते हैं उस गाड़ी को जिसकी डिजाइन से इसको कॉपी किया गया है Mercedes G-Class Mercedes G-Class चाइनीज मार्केट में 1.4 करोड रुपीज की मिलती है लेकिन टेंशन की कोई बात नहीं है क्योंकि वहाँ की कंपनिया नकली G-Class सिर्फ 35 रुपे में बेचती है चटवी गाड़ी है 4 Beston X40 Electric Vehicle इस गाड़ी की डिजाइन को भी आप अच्ची तरह से देख सकते है इसको कॉपी किया गया है Mazda CX-5 से हालंकि प्राइसेस में कोई ज़्यादा अंतर नहीं है Mazda CX-5 वहाँ पर लगबग 19,5 लाग से 25,6 लाग रुपे की मिल जाती है जबकि इसकी कॉपी कैट 20,5 लाग से 25,5 लाग रुपे की मिल जाती है साथवी गाड़ी के बारे हम बात करते हैं तो वो है Land Wind X7 एक बार देखने में तो आप लोग भी दुखा का गए होंगे आपको लगा होगा कि ये Range Rover Evoque है असल में ये गाड़ी Range Rover Evoque की कॉपी कैट है चाइनीज मार्केट में इंडियन करेंसी के साब से Range Rover Evoque 38.37 लाग रुपीस से शुरू होती है जबकि इसकी कॉपी कैट Land Wind X7 सिर्फ 14.022, 16.29 लाग रुपीस की मिल जाती है अगली गाड़ी के बारे हम बात करते हैं तो Toyota Alfred को तो आप लोगों ने देख ही होगा इंडियन मार्केट में भी Toyota वालों है इसी से मिलती जूलती Wellfire को लाँच किया है अभी हाली में ये एक Premium MUV है चाइनीज मार्केट में भी ये गाड़ी 80.60 लाग रुपीस से शुरू होकर 84.82 लाग रुपीस की मिलती है इतने प्रैसे सुनकर हम लोग सोचते हैं कि छोड़ो यार गाड़ी बजट में नहीं है कोई और देखते हैं लेकिन चाइना में असा नहीं होता क्योंकि वहाँ पर टोयोटा आलफर्ड जैसी दिखने वाली गाड़ी सिर्फ 13.94 लाग रुपीस से शुरू होकर 33.60 लाग रुपीस की मिल जाती है इस नकली टोयोटा आलफर्ड का नाम है रुईली डोडा वी एट रॉल्स रॉइस की गाड़ियां कौन नहीं खरीदना चाता लेकिन कुछ ही खुशकिसमत लोग खरीद पाते हैं रॉल्स रॉइस की कई सारी प्रीमियम कार्ट में से एक है रॉल्स रॉइस फेंटम ये गाड़ी इंडिया में लगबग 9-11 करोट रुपे की मिलती है इंडिया ये नहीं पुरी दुनिया में इतनी मेहंगी गाड़ी खरीदना हर किसी के बस की बात नहीं है लेकिन अगर हम चाइना के बारे में बात करें तो वहाँ पर इस गाड़ी को खरीदना हर किसी के बसकी बात है क्योंकि वहाँ पर नकली रॉल्स रॉइस फेंटम सिर्फ 24 लाग से 36 लाग रुपे की मिल जाती है इस नकली रॉल्स रॉइस का नाम है गीली जी इ गीली वालों ने सिर्फ रॉल्स रॉइस की गाड़ी को ही कौपी नहीं किया है spirit of ecstasy जिसपे रॉल्स रॉइस का कौपी राइट है उसे भी गीली वालों ने कौपी कर रखा है मतलब भाई यार खुट का कुछ तो कर लो अगली गाड़ी के बारे हो बात करते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर एक गाड़ी को देख पा रहे होंगे इसको देखकर आपके दिमाग में नाम आ रहा होगा मारूती 800 लेकिन तोड़ा ध्यान से देखिए ये मारूती 800 नहीं है ये उसकी कॉपी कैट है जिसका नाम है Jotia Jingyan TT जिस तरह से एक समय पर मारूती 800 इंडिया की सबसे सस्ती गाड़ी थी उसी तरह से ये Jotia Jingyan TT चाइना की भी सबसे सस्ती गाड़ी थी एक आतबारा और उस गाड़ी का नाम बोला तो मैं खुद का नाम भी एक बार में नहीं बोल पाऊँगा 800 की कॉपी केट में भी 800 CC का ही 3 सिलेंडर इंजन दिया हुआ था जो 37 BHP की पावर जिनेट करता था और 60 NM का टॉर्क इस इंजन में चाइना में 19.23 के MPL का माइलेज क्लेम किया जाता था ये गाड़ी चाइना में 2.23 लेक रुपीस से शुरू होकर 2.77 लेक रुपीस की मिल जाये करती थी इस गाड़ी की डिजाइन किस हद तक मारूती 800 से कॉपी की गई है वो तो आप समझे गए होंगे Champan Link Swan इस गाड़ी को देखकर आपको Innova Crista की याद आने लगी होगी क्योंकि इसकी डिजाइन को उसी से कॉपी किया गया है आप देख सकते हैं इस कॉपीकेट के एकस्टिरियर को और इंटिरियर को लेकिन ये गाड़ी Innova Crista इतनी मेहेंगी नहीं है चाइनीज मार्केट में इंडियन करेंसी के साफसे ये सिर्फ 7.3 लेक रुपीज से शुरू होकर 11.92 लेक रुपीज की मिल जाती है अगली गाड़ी के बारे में बात करते हैं तो आप अपनी स्क्रीन पर एक गाड़ी देख पा रहे होंगे इसको देख कर आपको लग रहा होगा कि ये पॉडशे की गाड़ी है लेकन असल में ये उसकी कॉपी कैट है इस गाड़ी का नाम है शुजु इगल कैरी ये चाइना की इलेक्ट्रिक स्पोर्ट कार है और इस कमपनी ने सिर्फ गाड़ी को ही कॉपी नहीं किया है उसके लोगो को भी कॉपी कर लिया है इस कॉपी कैट की डिजाइन को आप देख सकते हैं और अब देख लेते हैं पॉडशे की ओरिजनल कार को आप देख सकते हैं कि किस हद तक इस गाड़ी को कॉपी किया गया है BYD S7 ये वही कमपनी है जिसने BMW के लोगो को कॉपी किया था इसने एक और गाड़ी कॉपी किया है जिसका नाम रखा है S7 और इस गाड़ी की डिजाइन को कॉपी किया गया है Lexus RX से चाइनीज मार्किट में Lexus RX 42.78 लेक रूपीस से शुरू ओकर 85.91 लेक रूपीस की मिल जाती है जबकि इसकी कॉपी केट सिर्फ 10.74 लेक रूपीस से शुरू ओकर 16.11 लेक रूपीस की मिलती है 14 त कार है Brilliance V5 इस गाड़ी के एक्स्टियर को इंटियर को आप अच्छी तरह से देख सकते है इसकी डिजाइन को कॉपी किया गया है BMW X1 से X1 चाइनीज मार्केट में 30 लाग से 36 लाग रूपे की मिलती है जबकि इसकी कॉपी केट Brilliance V5 सिर्फ 9.5 लाग से 7.11 लाग रूपे की मिल जाती है 15 त कार के बारे हम बात करते हैं तो हमर कौन नहीं जानता इस गाडी को और कौन पसंद नहीं करता इस गाडी को लेकिन चाइना की कम्पनियों ने इस गाडी को भी कॉपी करने से नहीं छोड़ा एक नहीं कई सारी कम्पनियों ने इस गाडी के डिजाइन को कॉपी किया है जैसे कि Dongfang Hanma, Dongfang Mangshi, Yao Long Excel में काफी सस्ती मिल जाती है तो आप देख सकते हैं कि दुनिया के सबसे बड़े आटो मुबील मार्केट में किस तरह से नकली गाडियों को बनाया और बेचा जाता है काफी सारी कमपनियां चाइना की इन कमपनियों के उपर कॉपी राइट का केस लगा चुकी है लेकिन चाइना के एक तरफा कॉपी राइट लॉकी वजा से कुछ ही कमपनियां जीत पाई हैं ज्यादतर कमपनियां हार जाती हैं तो चलिए कमेंट करकर मुझे बताइएगा कि चाइना की इस एक और करतूत पर आप कौन से दो शब्द कहना चाहेंगे इस वीडियो में तो बस इतना ही हैं अगर आपको ये पसंद आया हो तो इसे लाइक करतीजेगा इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बेल आइकोन को दबाना बिलकुल न पूलना आपका दिन शुब रहे धन्यवाद